Hello people, I hope you guys are doing wonderful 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 और आशा करता हूं कि आप सब लोग बहुत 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 जबरदस्त हो यार। चलिए आज बहुत खास कुछ बातें करेंगे आपके साथ। एग्जाम्स सिर पे हैं और आई थिंक एग्जाम फीवर अभी आप सब लोगों को एकदम अच्छे से अपनी चपेट में ले चुका है। कैसा होता है बेटा जी, एक चीज, बहुत सारी चीजें आज बात करूंगा, बहुत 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 सारी चीजें बात करूंगा। पहले जनरल बात कर रहा हूं जो सब बच्चों के लिए, आप एग्जीक्यूटिव हैं, आप प्रोफेशनल हैं, आप न्यू सिलेबस हैं, आप ओल्ड सिलेबस हैं, सब लोग सुनना पहले पांच दस मिनट। उसके बाद में मैं स्पेसिफिकली बात भी करूंगा कि ये भैया न्यू सिलेबस वाले बच्चे के लिए भी बात कर रहा हूं, ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे के लिए भी बात कर रहा हूं, एमसीएस के लिए भी बात कर रहा हूं, आईबीसी के लिए अलग बात कर रहा हूं, सबके लिए भी बात करूंगा। पर पहले पांच सात मिनट तो सब बच्चों के लिए, तो उसको बहुत बहुत अच्छे से सुन लो। क्या है यार, इतने सालों से, इतने सालों से जब मैं बच्चों को देख रहा हूं ना, so one trait that I have seen in kids who clear the examination with a rank or who clear the examination with flying colors is they ensure that they keep their calm. देखो बच्चे, मेहनत तो आप सबने की है, मतलब उसमें तो मुझे कोई डाउट ही नहीं है कि आप बच्चों ने इतने लंबे लंबे ड्यूरेशन के लेक्चर्स कंप्लीट किए हैं, आप बच्चों ने इतने सारे अभ्यास शीट, इतने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस किए हैं, आप लोगों ने इतना टेस्ट दिया है, तो मेहनत आप लोगों ने बहुत की है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस बच्चे ने मेहनत नहीं की है वो शायद इस वीडियो तक पहुंचा ही नहीं होगा। तो आपने मेहनत तो बहुत की है। अब ये आखिरी के टाइम पे कुछ चीजों को ध्यान रखना है, उन सब चीजों के बारे में आज बात करूंगा, प्रॉपर आपको पेन डाउन भी करके दे दूंगा ऐसा, है ना। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं आप सब लोगों के बारे में, है ना। For everyone who is appearing for June 24, पहले आप सबके बारे में, फिर सब्जेक्ट वाइज भी बात करेंगे। तो बेटा जी मेहनत आप लोगों ने बहुत की है, लेकिन अभी जो चीज आप लोगों को करने की जरूरत है वो ये है, वो ये है कि इन कुछ पॉइंटर्स का ध्यान रखो, ठीक है। सबसे पहला और सबसे अहम पॉइंटर, आप, I am very proud of you अगर आप बच्चे यहां तक पहुंचे हो तो। तो सबसे पहली चीज तो ये कि I am proud of all of you जो बच्चे यहां तक पहुंचे, जिन बच्चों ने बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई कंप्लीट की है, रिवीजन कंप्लीट किया है, उन बच्चों ने इतने सारे टेस्ट दिए, अभ्यास शीट, प्लेथोरा ऑफ अभ्यास शीट सॉल्व किए, इतने क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, सब करके आप यहां तक पहुंचे, तो I am already super duper proud of you, ठीक है। सबसे पहली चीज, and you should also be very happy and proud of yourself, and you should be very happy and proud. क्या बच्चे यहां तक पहुंच चुके हो। अब इसके आगे क्या करना है, इसके आगे हमें कुछ चीजों का ध्यान रखना है। इसमें सबसे अहम चीज आ जाएगी बेटा जी, you will have to कीप your काम। मतलब आज की जो मैं टॉप हाईलाइट करूँगा उसमें से तीन चीजें हाईलाइटेड रहेगी। उसमें से पहला आएगा that you have to keep your calm. इस समय पे अगर आप पैनिक कर जाते हैं, इस समय पे अगर आप बीमार पड़ जाते हैं, इस समय पे अगर आपके दिमाग में पचास हजार दूसरे थॉट्स आ जाते हैं, तो कहीं ना कहीं जो इतना सब किया है ना, इतना सब जो आप मेहनत करके आए ना, उसको आप पूरा अच्छे से रिवॉर्ड में कन्वर्ट नहीं कर पाओगे। तो keep your calm, have patience and have this belief. ये भरोसा रखो यारा कि रिजल्ट पास फेल बहुत दूर की बात है, आप वो एंगल ही हटा दो। ना एक क्वेश्चन आता है how to do it, कि सर हमें थॉट्स आ रहे हैं, ये सब आ रहा है तो क्या करें। एक चीज करो, आप अपने पूरे इक्वेशन से रिजल्ट पास या फेल को हटा दो। रिजल्ट के बारे में सोचना ही नहीं है। आपका टारगेट अभी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त नहीं होना चाहिए, आपका टारगेट अभी यही सेकेंड जून टू जो आपका टेंथ इलेवेंथ जून तक आपके एग्जाम चलेंगे, बस यही आपका टारगेट होना चाहिए कि मुझे बस बहुत प्यार से ये एग्जाम लिख कर आने, बात खत्म। Trust me, trust me, thousands and thousands of बच्चों को देखा है मैंने, आप क्या सोचते हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, the result will always surprise you. आपका जॉब कहाँ खत्म हो जाता है जब आपने पेपर्स दे दिए। तो रिजल्ट को अपने इक्वेशन से ही हटा दो, भूल जाओ रिजल्ट के बारे में कुछ। आपका टारगेट क्या करना है बस कि मुझे शांत तरीके से, पीसफुल तरीके से पूरे हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के पेपर लिखकर आने हैं बस। तो keep your calm. If you are calm तो आप मान लीजिए कि आप मेजॉरिटी बच्चों से, मॉब से कुछ कदम आगे ऑलरेडी निकल चुके हैं। तो रिजल्ट के बारे में सोचना ही नहीं है। आपकी ड्यूटी कहां, अरे फिर जो रिजल्ट आएगा वो देखा जाएगा, पास फेल रैंक मार्क्स आए नहीं आए जो होगा देखा जाएगा, वो अपना रिजल्ट अपन देख लेंगे। लेकिन अभी के लिए टारगेट बस ये है कि हमें सारे पेपर्स बहुत ईमानदारी से देने हैं, अपना एक ऑनेस्ट एफर्ट दे के आना है, अपना टू हंड्रेड परसेंट देकर एफर्ट दे के आना है, बात खत्म, बात खत्म, और कुछ सोचना नहीं। रिजल्ट के बारे में, रिजल्ट रेलेवेंट ही नहीं है। रेलेवेंट है कि अपन अपना हंड्रेड परसेंट पेपर में देकर आए। सो कीप your काम। उसके बाद में हंड्रेड परसेंट ध्यान रखना, do not study anything new now. अब आप कुछ नया मत पढ़ो, अब आप इस मुकाम पे आ चुके हो, अब जो पढ़ा है उसी के रिवीजन पे ध्यान दो, कुछ भी अब नया पढ़ना नहीं है, नया कुछ नहीं पढ़ना है, जो हमने पढ़ा हुआ है उसी पे ध्यान देंगे, उसी को रिवाइज करेंगे, उसी को अच्छे से ब्रश अप करके जाएँगे, कुछ नया अब मत पढ़ो, ठीक है। Next, do not discuss anything with friends. मतलब पढ़ाई से रिलेटेड, बाकी आप बातें करो, पढ़ाई से रिलेटेड ज्यादा डिटेल डिस्कशन मत करो, तेरा कितना हुआ है, मेरा कितना हुआ है, इस टॉपिक में ऐसा तूने क्या किया था, मैंने क्या किया था, नहीं करो। ये डिस्कशंस कभी प्रोडक्टिव नहीं होते, ये आपको परेशानी पैनिक स्टेट में ही देंगे। डिस्कस ही मत करो, बस ये बात करो क्या हालचाल, बढ़िया बढ़िया चल रही पढ़ाई, बढ़िया, that's it. Don't get into minute details, कितना हुआ, क्या हुआ, किसने सब्जेक्ट में क्या, ये सब बात ही मत करो।
सामने वाला कुछ भी बोलेगा, आपकी प्रिपरेशन नेगेटिवली ही इंपैक्ट होगी। कुछ भी बोलेगा, उसने बहुत अच्छा हुआ तो भी आपकी नेगेटिवली इंपैक्ट होगी, उसका बिल्कुल अच्छी नहीं चल रही है तो भी आप शायद रिलैक्स हो जाओगे, आपकी नेगेटिवली इंपैक्ट करेगी। सो डोंट डिस्कस एनीथिंग, आप कोई भी व्यक्ति से डिस्कस मत करो, आपका पेपर अलग है, आपका रिजल्ट अलग है, आपका सब कुछ अलग लिखा हुआ है। तो don't compare, don't discuss, this is always going to act negative, ठीक है। उसके बाद में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यार, हाँ, कि अभी तो मैं आपको अभी एग्जाम से आप कुछ दिन पहले, से for example one week prior to exam का डिस्कशन है, एग्जाम के एक दिन पहले, जैसे कि हमारी प्रथा है इतने सालों से, I will be sending an audio on the Telegram channel, वो जरूर देख लेना। एग्जाम के एक दिन पहले मैं एक ऑडियो भेजूंगा, वो हंड्रेड परसेंट देख लेना, बिकॉज उसके अंदर मैं वो बता के चाहूंगा, एक एक चीज बताऊंगा कि आपको एग्जाम के टाइम पे किन चीजों का ध्यान रखना है। तो वो मैं तब बताऊंगा, अभी ज्यादा उस पर टाइम नहीं देता कि आपको एग्जाम्स के दौरान पेपर डिस्कस नहीं करना है किसी के भी साथ, किसी भी हालत में आपको सारे पेपर्स लिख के ही निकलना है। आपका पिछला पेपर कैसा हुआ उसका इंपैक्ट अगले पेपर पे नहीं होना चाहिए। I have seen hundreds of students crying after the paper कि इतना गंदा हो गया भाई, इतना गंदा पेपर हुआ। फिर जब रिजल्ट आता है तब जो पेपर उनका गंदा हुआ था उसमें तो अच्छे मार्क्स आ गए, और जो पेपर अगला था वो बिगड़ गया। और जिस व्यक्ति ने खुद को कंट्रोल किया, कोई बात नहीं, जो हो गया सो हो गया, अगले पेपर पे ध्यान देता हूं, उसने आगे के पेपर में भी स्कोर कर लिया, पिछले में तो अच्छे मार्क्स आ ही गए। सो, एकदम जो पेपर कैसा हो उसके बारे में सोचता ही नहीं है, अपनी ताकत से आपके जितने ही पेपर हैं, आपके चार पेपर हैं, तीन पेपर हैं, आपके नौ पेपर हैं, आपके सात पेपर हैं, जितने पेपर हैं आपके, वो ईमानदारी से बस देकर आ जाना है, दैट इज इट। जितना आप माइक्रो मैनेज कम करोगे, जितना आप देखोगे बस मजे से पेपर लिख कर आना है, उतना बेटर परफॉर्मेंस रहेगी, उतना एफर्टलेसली आप एग्जाम को फोड़ कर आओगे। ठीक है यार, तो ये ध्यान रखना, ऑडियो आएगा उसमें मैं माइन्यूट बातें कर लूंगा एग्जाम के दौरान ध्यान रखने की। इसके बाद बेटा जी बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज मैं लिख कर लाया हूं एक एक पॉइंट कि कोई भी एक पॉइंट आपको बोलना मैं भूल ना जाऊं, ठीक है। Have faith in yourself, this is very very important. Have faith in yourself and in your preparation. कभी-कभी क्या होता है कि आपने कुछ भी एक अजीब सा क्वेश्चन देख लिया, किसी फ्रेंड ने कुछ भेजा है, किसी ने व्हाट्सएप पे कुछ भेजा देख लिया और आपका एकदम से कॉन्फिडेंस टूट गया, ये आपको पूरा अटेम्प्ट कॉस्ट कर सकता है। Have faith in your preparation कि मैंने इतनी अच्छी मेहनत की है ना, मैं बहुत आराम से एग्जाम को अच्छे से अपेयर कर लूंगा। Have faith in your preparation is very important. Staying confident is very important. अगर आपका अपने प्रिपरेशन पे फेथ ही नहीं, आपको लगता नहीं पता नहीं क्या होगा, और आप बार-बार अपने मुंह से बोलते रहते हो पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या होगा, तो एक्चुअली पता नहीं क्या ही होगा।
Stay confident and faith कि भाई मैंने बहुत ईमानदारी से पढ़ाई की है, रिजल्ट की बात भी नहीं करनी है, मैं पेपर बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर पाऊंगा। बस यही बात, आपका टारगेट ही चेंज कर लो। आपका टारगेट होना चाहिए कि पेपर बहुत अच्छे से अटेम्प्ट करके निकलना है, that is it, बस इतना सा करना है। तो अब बस कभी भी नेगेटिवली बोलना ही नहीं, अपने मुंह से कुछ नेगेटिव बात निकालनी ही नहीं है आपको। आप जितना बोलोगे पॉजिटिव बोलोगे, have faith in preparation कि बहुत अच्छे से पढ़ाई की, बहुत अच्छे से होगा, बहुत अच्छे से पढ़ाई की, बहुत अच्छे से होगा। देखो ये एक प्रोफेशनल एग्जामिनेशन है, तो हम सबको पता है कि एग्जाम के एक दिन पहले डिफिकल्ट रहेगा, सिलेबस ज्यादा होगा, बहुत एफर्ट लगेंगे, ये सब पता है ना। तो उसको बार बार खुद को प्रेशराइज करके क्या मतलब है? Have faith in your preparation कि मैंने क्या जबरदस्त पढ़ाई की है और पेपर बहुत अच्छे लिख कर आऊंगा मैं। That has to be your mindset. Result के बारे में सोचना भी नहीं है, उसको कहीं पे रिफ्लेक्ट भी नहीं करना अपनी बातों में। पेपर अच्छा लिख कर आऊंगा, ये मेरा टारगेट है। अगर वो किया ऑटोमेटिकली सब अच्छे से होगा। ठीक है यार। इसके बाद में एक और खास चीज, ठीक है, ये वीडियो रिलीज हो जाएगा मोस्ट लाइकली से सैटरडे या संडे, ठीक है ना, आपके एग्जाम से एक दिन पहले तक। आप बच्चे कुछ भी अगर मुझे कहना चाहते हो, कुछ भी अगर मुझसे पूछना चाहते हो, तो इसके नीचे आप कमेंट कर दो। ट्वेंटी सेवेंथ तक, ट्वेंटी सेवेंथ नाइट तक जितने भी बच्चों के कमेंट आए ना, I will ensure that I will reply myself. ठीक है, तो ये वीडियो सैटरडे नाइट को रिलीज हो जाएगा मोस्ट लाइकली आप बच्चों के पास। अभी सैटरडे ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सो नहीं, एक गलत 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 कह दिया मैंने, twenty sixth, twenty sixth is Sunday है ना। So today is twenty fifth, मैं भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ सैटरडे को शाम को पाँच बजे। ये आपको सैटरडे को ही रात तक ये वीडियो आप तक आ जाएगा, ठीक है बच्चे। तो आज twenty fifth night, twenty sixth night तक भी अगर आपने कोई भी चीज मुझे कहनी है या मुझसे पूछना चाहते हो तो आप इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर दो। I will ensure कि उसके अगले दो से तीन दिन के अंदर I will reply to each and every comment, ठीक है बच्चे। तो कुछ भी आप, कुछ भी आप कहना चाहते हो, ठीक है, आप कुछ भी कह दो, मैं आपको क्या करूं, मैं सिर्फ आपको गुड लक विश कर देगा कमेंट में भले, ठीक है। तो आप कुछ भी अगर मुझसे पूछना भी चाहते हो, कुछ भी, क्योंकि जैसे कि आपके दिमाग में कोई भी चीज़ है जो आप मुझसे पूछना चाहते हो, सब्जेक्ट वाइज क्वेरी तो आपकी सॉर्टेड है ही है, आपको कुछ भी पूछना है, कुछ भी बात करनी है, तो आप इसके नीचे कमेंट कर सकते हो। I ensure that I reply personally. बस ट्वेंटी सिक्स्थ नाइट तक, मतलब आज कल रात तक भी अगर आपने कमेंट किया तो मैं इंश्योर करूंगा कि अगले दो तीन दिन के अंदर मैं सबको, भले ही सौ दो सौ भी आएंगे comment, I will ensure that I will reply each and every comment, ठीक है यार। बस तो इंश्योर करना twenty six nine, twenty seven nine तक, ट्वेंटी सिक्स नाइट तक आप कर दो, ताकि उसके बाद मैं रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है बेटा जी। और सुनो, अगर आप उसके बाद भी करो तो चिंता मत करो, ठीक है ना, आप कर दो अपनी तरफ से, कोई चिंता की बात नहीं है। शायद हो सकता है कि फिर आपके एग्जाम्स इतने सिर पे होंगे कि आप सिर्फ कुछ कहना चाहते हो तो कह दो, कुछ पूछना मत फिर बस, क्योंकि आप पूछेंगे तो फिर वो आप तक पहुंच ही नहीं पाएगा और पहुंचेगा तब तक एग्जाम निकल जाएंगे। तो इन चीजों का ध्यान रखना, ठीक है यार। इसके बाद में और क्या, और क्या, और क्या, और क्या, हाँ ये तो मैं, ये तो कोई बोलने की बात नहीं है यारा। Give your 200 परसेंट अपना 200 परसेंट अभी आपको देना है, ठीक है बेटा जी? 200 परसेंट मतलब जितना जी जान आप में है उतना पूरा लगा दो अभी से लेकर एग्जामिनेशन तक। इतने बच्चों को मैंने देखा है ना, and at times result surprise me also, मुझे भी रिजल्ट सरप्राइज कर देता है कभी कभी, क्योंकि ऐसा होता है कभी कभी कि हमने इमेजिन ही नहीं किया और ऐसा कुछ जाता है। एक व्यक्ति, एक बच्चा है जो कि जॉब कर रहा है और जॉब के साथ साथ पढ़ रहा है और वो फोड़ के आ रहा है। मेरी आवाज सुनो बस, एक व्यक्ति है जो जॉब कर रहा है और जॉब के साथ में पढ़ रहा है और एग्जाम क्लियर कर जाता है। तो उस व्यक्ति को सेल्फ स्टडी करने के लिए शायद कुछ ही आवर्स मिल रहे थे, बट उन आवर्स के अंदर भी उसने मचाया है और क्लियर कर दिया। आप बस ये मत सोचो कि आप अभी किसी परेशानी में हो। I have seen kids with extreme physical issues and clearing the examination. तो आप ये मत सोचो कि मैं इस परेशानी में हूं। अगर आप किसी परेशानी में भी हैं, कभी-कभी क्या होता है कि भगवान अजीब से समय पे हमको चैलेंज कर देता है कि यार एक परेशानी है और एग्जाम से उसी के पहले सारी परेशानी आ गई, ऐसा होता है। बट बस ये भरोसा रखो कि अगर कभी भी आपको एक अजीब सी परेशानी दी है तो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज है कि आपके पास क्लियर करने की फिर भी पॉसिबिलिटी है। आप बस अपना 200% दो। क्वेश्चन बस ये कि आप अपना 200% दे पा रहे हो नहीं दे पा रहे हो। किसी बच्चे के पास जो दिन भर एकदम फ्री है, उसके पेरेंट्स ने उसको सारी सुख सुविधाएं दी हैं, वो दिन के 12 घंटे पढ़ना चाहिए, तब हम ये बोलेंगे कि वो अपना 100% दे रहा है, 200% दे रहा है। कोई व्यक्ति है जिसके पास वो सारी सुख सुविधाएं नहीं है, उसको दिन में सिर्फ 4 घंटे मिलते हैं, वो अगर 4 घंटे भी अच्छे से पढ़ रहा है तो मतलब वो अपना 200% दे रहा है। तो कंपैरिजन की बात नहीं है, क्वेश्चन बस ये है कि क्या आप अपना 200% दे रहे हो। एंड ट्रस्ट मी, रिजल्ट में वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, जादुई तरीके से होगा, जादुई तरीके से होगा, बट रिजल्ट में वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। आप बस ये देखो कि आप अपना 100% दे रहे हो या नहीं दे रहे हो। कहानी तो आपको पता ही है, श्री राम, हनुमान जी और पूरी पूरी वानर सेना बढ़िया सा पुल बना रहे हैं टू गो टू श्रीलंका, ठीक है। श्रीलंका में हमारी सीता मैया है, सीता मैया को लाने के लिए सब लोग पुल बना रहे हैं, ठीक है। तो हनुमान जी ये बड़े बड़े माउंटेन्स के माउंटेन, बड़ी बड़ी चट्टाने, ये सब लेकर आ रहे हैं ताकि वो पुल के अंदर कंट्रीब्यूट कर पाए और एक पुल बन पाए श्रीलंका तक। तभी एक छोटा सा जीव चींटी बराबर वो भी जाता है पीछे और एक कंकड़ उठाता है और कंकड़ लाकर उस पुल के अंदर रख देता है। वो अपना कंट्रीब्यूशन कर रहा है। श्री राम देखते हैं और हमारे राम जी उसके पास जाते हैं और हाथ जोड़कर उस जीव को कहते हैं कि आपका बहुत बहुत आभार जो आप मेरी इतनी मदद कर रहे हो ताकि मैं उस तरफ पहुंच पाऊं। तभी ये बात हनुमान जी देख लेते हैं। हनुमान जी के दिमाग में आता है कि यार मैं इतने बड़े-बड़े चट्टान वगैरह ला रहा हूं और ये जीव कितना इत्तू सा ला पर है, जितना वो अपने पूरे जीवन काल में लेकर आएगा उतना तो मैं एक बार में लाके रख दूंगा। और राम जी उसको इतना नमन कर रहे हैं और उसको इतना ज्यादा सराह रहे हैं।
अब यहाँ पे हनुमान जी से रहा नहीं गया। हनुमान जी ने राम जी से पूछ लिया। तब राम जी का एक बहुत सुंदर जवाब था कि तुम, तुम्हारी ताकत का शायद 50-60 परसेंट ही लगा रहे हो ये करने में। आप आपकी ताकत का शायद सिर्फ़ 50-60 परसेंट लगा रहे हो, लेकिन वो जीव अपनी ताकत का 100 परसेंट लगा रहा है। फाइनल आउटकम में क्या डिफरेंस है वो रेलेवेंट नहीं है यहाँ पे। लाइफ में ये रेलेवेंट है कि क्या आप अपना 200 परसेंट दे रहे हो क्या? अगर वो जीव अपना 200 परसेंट दे रहा है, वो वहीं से मोक्ष में चला जाएगा। लेकिन आप तो शायद, आप तो शायद अपनी ताकत का 50 परसेंट ही लगा रहे हो तो आपको उतना पुण्य नहीं मिलेगा जितना पुण्य उस व्यक्ति को मिल रहा है। A superb, a wonderful lesson to be learned from this small instance. That आप ये मत सोचो कि यार मैं, मेरे पास तो मेरी तो इतने घर में परिवार में परेशानी चल रही है, कुछ फाइनेंशियल ट्रबल है, घर में कोई बीमार हो चुका है, मैं बीमार हो चुका हूँ, मुझसे कैसे होगा, मैं कैसे क्लियर करूँगा? आप ये सब मत सोचो। क्या आप उस स्थिति में अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो या नहीं दे रहे हो, ये रेलेवेंट है। अगर आप उस स्थिति में अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो, nothing nothing can stop you. Give your hundred percent and the result will surprise you. बस और बस, अब एंड में इतना सा यार, एक चीज जो आप सबको पता है, miracles happen every day. ये भरोसा रख के चलना है that miracles do happen every single day. तो आप बस अपना काम करते चलो और भाई मिरेकल्स होंगे and you can not even believe ऐसी चीजें आपके जीवन में होती जाएगी। बस आपको ये करना है कि आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है। क्या आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो क्या? That is a real question and that is the only question. तो एकदम स्टे काम, फाइनल आउटकम आपके कंट्रोल में नहीं है, उस बारे में सोचो ही मत, आप मजे में रहो और अपना हंड्रेड परसेंट देते हुए पढ़ाई करते रहो, किससे डिस्कशन मत करो and you will see, you will be surprise with the results. ठीक है यार, खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। I am super duper duper proud of you. Make me proud, make your parents proud, make everyone around proud, है ना? तो खूब मेहनत करो, खूब आगे बढ़ो और बस इंजॉय करके आओ रिजल्ट्स को, इंजॉय करके आओ एग्जाम्स को, खूब अच्छे से मन से लिख कर आओ। हंड्रेड मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना आपका गोल है, बस ये सोचो इंजॉय करते हुए कि पूरे पेपर अच्छे से लिख कर आऊँगा, बस ये अपना गोल है, रिजल्ट जो होगा देखा जाएगा। Are we getting a fair idea? Yes. तो खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। बाय यार, बाय बाय बाय। अब यार हाँ, मेरा परमानेंट पूरा बाय नहीं हो रहा है। और हाँ, जो बच्चे सिर्फ कुछ नहीं भी होना, सिंपल आप अगर नॉर्मली कमेंट करोगे तो मैं आपको good luck all the best बोल देगा, ठीक है यार। तो एकदम मजे में रहो, ऐसा भी नहीं है कि आपको कुछ कमेंट करना जरूरी है, आप रिलैक्स रहो। ये मैसेज है जो आप तक पहुंचना चाहिए। बस कुछ अगर बच्चे को ऐसा है कि सर बस कुछ कहना चाहते हैं आपसे तो आप कह सकते हो, यहाँ पे कुछ पूछना चाहते हो तो आप पूछ सकते हो, उसके लिए मैंने कमेंट करने की बात यहाँ पे की है, ठीक है यार। चलो अब ये तो हो गया आप सब बच्चों के लिए। अब आप कुछ बच्चों के लिए स्पेसिफिकली मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है, तो आपके लिए चीजें और ऑर्गेनाइज हो जाएगी। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं आप में से सिक्योरिटी लॉ के बच्चों के लिए, ठीक है। सिक्योरिटी लॉ के बच्चे भले ही आप ओल्ड सिलेबस के हैं या आप न्यू सिलेबस के हैं, क्योंकि ओल्ड और न्यू में क्या फर्क है। ओल्ड सिलेबस में आपका सब्जेक्ट का नाम था एसएलसीएम, न्यू सिलेबस में आपके सब्जेक्ट का नाम है सीएमएसएल। बस आप बच्चों के लिए हर चीज अवेलेबल है। आशा करता हूं कि आप सब बच्चों ने जो अमेंडमेंट्स हैं वो देख लिए। अमेंडमेंट्स तो कॉमन ही है, कुछ खास नहीं है। आशा करता हूं कि अमेंडमेंट्स आपने ईमानदारी से देख लिए। डन है। आप बच्चों के लिए रिवीजन सेपरेटली अपलोडेड है। सीएमएसएल के बच्चों के लिए अलग रिवीजन है आपके मॉड्यूल के हिसाब से, आपके सिलेबस के हिसाब से। एसएलसीएम के बच्चों के लिए अपना रिवीजन है अपने मॉड्यूल के हिसाब से, अपने कंटेंट के हिसाब से। तो अब अपना अपना रिवीजन देखो, एक दूसरे का रिवीजन देखने के लिए मत जाओ। सिर्फ एक बायबैक है जो आप देख सकते हैं। बायबैक का रिवीजन देखना अनिवार्य है। बायबैक का जो एसएलसीएम वाले वो सीएमएसएल का भी देख सकते हो, because chapter same है और अमेंड हुआ है। तो बायबैक का जो एक अमेंडेड मैंने रिवीजन लिया है वो जरूर देख लेना। और इसके अलावा आपके लिए दुनिया भर का कंटेंट दे रखा है। ओल्ड सिलेबस के लिए तो क्या क्या नहीं है, तो आप इंश्योर करो कि आप ईमानदारी से वो सब आपने देखा है। अगर देख लिया है तो वंडरफुल, और वो सब अच्छे से प्रिपरेशन के साथ आप आगे बढ़ो एग्जाम में, you will be able to kill it comfortably. आप बच्चों के लिए एक पीडीएफ भी बना रखा है मैंने, जिसके अंदर सारे रिवीजन लेक्चर्स के लिंक साथ में होते हैं, वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आपके लिए काफी आसान हो जाएगा। आप जब चाहो कंफर्टेबली उसमें अपने रिलेवेंट चीज को एक्सेस कर सकते हो। सारे रिविजन्स उस पीडीएफ के अंदर हैं, ठीक है यार। इसके बाद में बस आप लोगों को बस क्या ध्यान रखना है एग्जीक्यूटिव लेवल पे एकदम प्रेम से रिवाइज वेल। आप लोगों के लिए सब कुछ ऑलरेडी है, तो आपको कुछ परेशान नहीं है। हर एक का आपका क्विक रिविजन्स भी हैं और सब चीजें आपके लिए यूट्यूब पे अपलोड है, तो एकदम मजे में रहो। न्यूमेरिकल्स देख के जाने कंपल्सरीली, न्यूमेरिकल्स कंपल्सरीली आप दोनों को अपने अपने पढ़ के जाने। आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़े तो उसको इंश्योर करो अच्छे से करके जाने। एग्जाम में बोनस मार्क्स है न्यूमेरिकल्स, ऐसा। Revise well, confidently attend 100 marks का पेपर, बस इतना सा करके आओ बच्चे। रिवाइज वेल और कॉन्फिडेंटली 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करके आओ, that's it. आपसे और कोई चीज की अपेक्षा नहीं है। सारे सब्जेक्ट्स के अंदर, स्पेशली एसएलसीएम के अंदर, इंश्योर इतना सा करो कि बहुत अच्छे से पढ़ाई किया बच्चों ने। बस अगर आप 100 मार्क्स का पेपर लिख कर आए तो आप मचा दोगे। 100 मार्क्स का पेपर अच्छे से अटेम्प्ट करके आओ और that's it, ठीक है यार। तो खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो, एकदम मजे में रहो एंड जस्ट इंश्योर करो कि अच्छे से आप, आपको पूरा मैंने कंक्लूडिंग लेक्चर में लिख के भी दिया है, आपके जो बैच का लास्ट लेक्चर उसमें पूरा लिख के दिया है कि सेल्फ स्टडी कैसे करनी है, एग्जाम के एक दिन पहले कैसे पढ़ना है, किस सीक्वेंस में पढ़ना है, ये सब आपके पास है, ठीक है। तो इंश्योर करो उसको अच्छे से फॉलो करो और ईमानदारी से पढ़ो एंड खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। यस, चलो गुंडे। और आपके सीनियर्स ने जो आपके लिए ये बेंचमार्क बनाया उसको तोड़ के और आगे निकल जाओ। जो वो तूफान मार्क्स लाए आप और अच्छे मार्क्स लाओ, तूफान तरीके से आगे बढ़ो। चलो गुंडे, इसके बाद में अब मैं बात कर लेता हूं ओल्ड सिलेबस।
प्रोफेशनल के बच्चों से, ठीक है। ओल्ड सिलेबस प्रोफेशनल के बच्चों के लिए फंडिंग एंड लिस्टिंग आपका पहला सब्जेक्ट है, एमसीएस आपका दूसरा सब्जेक्ट है एंड आईबीसी आपका तीसरा सब्जेक्ट है। तो सबसे पहली चीज तो ऑब्वियसली बच्चों आप लोगों ने अमेंडमेंट्स देख लिए हैं, फंडिंग एंड लिस्टिंग अमेंडमेंट अपलोड हो गए, एमसीएस के एडिशनल केसेस अपलोड हो गए, आईबीसी में कुछ अमेंडमेंट नहीं है इस बार। तो ये सबसे पहले तो आपने अमेंडमेंट्स बहुत ईमानदारी से कर लिए, ठीक है ना। उसके बाद में रही बात रिवीजन की, फंडिंग एंड लिस्टिंग में सब चैप्टर्स की क्विक रिवीजन आपके पास में है, एमसीएस में भी आपके पास में क्विक रिवीजन हैं, और जब जब एडिशनल केसेस आते हैं उसके मैंने साथ में ही क्विक रिवीजन भी करवाए हुए हैं। तो ये सब आपके पास में है, अच्छे से नोट्स को इंपैक्ट इंटैक्ट रखो, सब चीजों को परफेक्टली रखते हुए चलो। आईबीसी के अंदर I believe revision ज्यादा काम करते नहीं है। क्यों नहीं करते हैं? Because IBC open book के अंदर आप ऐसा सोचोगे ना कि आप ऐसा रट के चले जाओगे और वो हेल्प हो जाएगा, नहीं। जो हमने क्लास में कंसेप्चुअली चीजों को डिस्कस किया है, जो हमने पेपर को सॉल्व किया है, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। तो इंश्योर करो कि आईबीसी के अंदर आप अच्छे से कंसेप्चुअली रिवाइज करते हुए जा रहे हो और एग्जाम में प्रेजेंस ऑफ माइंड से आप पेपर अटेम्प्ट करके आ रहे हो। In the paper of IBC and MCS the game is a little different. समझना अच्छे से यहाँ पे आप बच्चों को ध्यान रखना है। पहले आपने अमेंडमेंट्स रिवीजन सब अच्छे से कर लिए, ईमानदारी से पढ़ाई कर रहे हो अच्छे से। This funding and listing is very scoring, very scoring, लेकिन इसके लिए आपको बहुत सारी करनी है मेहनत, मेहनत बहुत करनी है। कब मेहनत करनी है? सेल्फ स्टडी के टाइम पे। जब आप सेल्फ स्टडी करें तब खूब मेहनत करनी है। और ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे फंडिंग एंड लिस्टिंग में आपने न्यूमेरिकल्स भी किए, ठीक है, न्यूमेरिकल्स अच्छे से पढ़ के जाना है। मेहनत की है सेल्फ स्टडी के टाइम पे। अगर सेल्फ स्टडी में आपने अच्छे से मेहनत की है तो आपके अच्छे मार्क्स आने ही आने हैं। फंडिंग एंड लिस्टिंग इस मामले में बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है। जिस जिस स्टूडेंट ने मेहनत की, ईमानदारी से लिख कर आया, वो व्यक्ति मार्क्स लेकर जाएगा। But when it comes to MCS and IBC वैसा नहीं है। वहां पर आपको सेल्फ स्टडी के टाइम पे मेहनत करनी है, बट उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपैक्ट किस चीज का होगा एमसीएस और आईबीसी के अंदर? ड्यूरिंग the examination आपको बहुत केयरफुली, ड्यूरिंग the examination आपको बहुत केयरफुली पेपर अटेम्प्ट करना है और वहां पे प्रेजेंस ऑफ माइंड को साथ में लेते हुए चलना है। तो when it comes to open book papers of MCS and IBC, आपने बहुत मेहनत की, मुझे पता है हमने बहुत मेहनत की है, लेकिन सिर्फ उस मेहनत से काम नहीं चलेगा। यहां पर आपको उस मेहनत के साथ साथ एग्जामिनेशन के अंदर बहुत स्मार्टली एक्ट भी करना है। अब उसको लेके कुछ चीजें बात कर लेता हूं बहुत अच्छे से, ठीक है। Separately what all to carry, ये सब मैं आपको बैच के अंदर बता चुका हूं। मैं अलग से भी एक proper image what all to carry का टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा, तो वो आप रिलैक्स रहो, ठीक है ना। अब आ जाते हैं हम यहां पर ड्यूरिंग the examination. IBC में प्रीटी स्ट्रेट है, आपको एकदम प्रेम से, एकदम ईमानदारी से क्वेश्चंस देखने हैं, जो जो क्वेश्चन आते हैं उसको धपाधप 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 सॉल्व करते रहो।
हंड्रेड मार्क्स का अटेंड करना है किसी भी हालत में। बस अगर ये अपन कर पा रहे हैं then you are super sorted. MCS के अंदर भी हंड्रेड मार्क्स का अटेम्प्ट तो करना ही है बेटा जी, लेकिन एक स्ट्रैटेजी जिसका ध्यान रखना है, एंड फॉर that matter आप उसको स्पेशली एमसीएस के लिए सेम आईबीसी के लिए भी फॉलो कर सकते हो। एमसीएस में आपको जो आपके पहले टू आवर्स होंगे उसमें सिक्सटी मार्क्स का पेपर सॉल्व कर लेना है। कौन सा? जो आपका केस स्टडी बेस आता है, question number two onwards, question number two onwards, और लास्ट का वन आवर पूरा आपको देना है फोर्टी मार्क्स के क्वेश्चन नंबर वन को। एक प्रॉब्लम क्या होती है जनरली बच्चों का, बच्चे क्वेश्चन नंबर वन को या तो बहुत ज्यादा समय दे देते हैं और उस चक्कर में टू ऑनवर्ड्स में स्कोर नहीं कर पाते, या इतना कम समय देते हैं एंड में कि उसमें कुछ मार्क्स ही नहीं मिलते। देखो जो क्वेश्चन नंबर वन है वो जनरली इतना स्कोरिंग नहीं होता, उसमें कम मार्क्स मिलते हैं जनरली, लेकिन question number two onward scoring है। तो जैसे पेपर हाथ में आता है आप पहले टू ऑनवर्ड्स के सारे क्वेश्चंस को देख लो और उसको सॉल्व करना शुरू कर दो। क्वेश्चन नंबर टू ऑनवर्ड्स को सॉल्व करना शुरू कर दो, बट टू आवर्स में आपको सिक्सटी मार्क्स का पेपर अच्छे से करके कंप्लीट कर लेना है पूरा का पूरा। फिर जो आपका लास्ट आपके पास वन आवर बचेगा और फर्स्ट क्वेश्चन होगा, जनरली फर्स्ट क्वेश्चन में चार सब क्वेश्चंस होते हैं टेन टेन मार्क्स के, तो you will have fifteen minutes to answer each question. तो वहाँ पे आप प्रॉपर एक detailed answer, lengthy answer, quality and quantity के साथ वाला आंसर लिख पाओगे and you will get marks. बच्चों क्या गलती कर देते हैं जनरली कि आखिरी का उनके पास आधा घंटा बचा होता है तब वो फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन शुरू किया। अब आधे घंटे में आप टेन टेन मार्क्स के लिए आंसर को जस्टिफाई नहीं कर पाओगे। तो एक ये स्ट्रैटेजी फॉलो करो। एक बहुत जबरदस्त सा और देता हूं आपको। Generally passing percentage could be ten percent, fifteen percent, at the max twenty percent. Every student who writes a paper of hundred marks, उसके लिए पासिंग की पॉसिबिलिटी डबल हो जाएगी। मतलब अगर दस में से दो बच्चे पास हो रहे हैं तो आप समझो जो जो पेपर कंप्लीट कर कर आए हैं उसमें हर, आप ऐसा रेशियो समझो, पेपर अगर आप कंप्लीट कर कर आए हो तो thirty three point three three percent chance आप पास ही हो रहे हो। हर तीन बच्चे जो पेपर हंड्रेड मार्क्स का लिख कर आते हैं उसमें से एक बच्चा क्लियर हो रहा है। तो आप अपने ऑड्स देखो कि आपको ऑड्स अपने टेन टू फिफ्टीन परसेंट रखने या आपको अपने ऑड्स को थर्टी थ्री परसेंट करना है। तो पेपर कंप्लीट करना should be your foremost priority in open book papers. तो आपको ये इंश्योर करना है when it comes to MCS and IBC, तो आप उसका पेपर कंप्लीट करके, मैं आपको कह रहा हूं थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री, हर तीन बच्चे जो पेपर कंप्लीट करके आ रहे हैं उसमें से एक बच्चा क्लियर हो रहा है, मार्क्स लेकर आ रहा है। तो अगर जैसे ही आपने पेपर कंप्लीट कर लिया है आपके ऑड्स बहुत अच्छे हो गए। तो हंड्रेड मार्क्स पेपर अटेम्प्ट करना है। ये स्ट्रेटेजी जो मैंने कहा आपको सिक्सटी फोर्टी की, ये एमसीएस में तो करो ही सही, आप आईबीसी में भी कर सकते हो। अब अगर पेपर में कुछ ऐसा एक्सेप्शनल आ जाता है कि आपको फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से आ रहा है तो आप उसको पहले कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मेरा सजेशन है, जितने पेपर्स देखे उसमें ये स्ट्रेटजी परफेक्टली काम करती है कि फर्स्ट टू आवर्स के अंदर, पर टाइम लिमिट टू our के टू our रखनी है, टू our के अंदर सिक्सटी मार्क्स का पूरा एमसीएस का पेपर कर लो सॉल्व, जो नॉर्मल क्वेश्चन है सिक्स सिक्स मार्क्स वाले।
उसके बाद में आओ, लास्ट वन आवर में जस्टिफाई करो उस 40 मार्क्स के क्वेश्चन को and you will be able to kill it. Same strategy आप आईबीसी के लिए भी फॉलो कर सकते हैं, बट आईबीसी में डिपेंड्स, कभी-कभी फर्स्ट क्वेश्चन इजी भी आ जाता है, तो you can take a call accordingly. कोई भी पेपर प्रोफेशनल लेवल का अगर आप दे रहे हो तो एक 5-10 मार्क्स का भी 15 मार्क्स का पेपर बाहर से पूछा जा सकता है। ये सिर्फ आपका पेशेंस, सिर्फ आपका पैनिक सिचुएशन हैंडलिंग चेक करने के लिए किया जाता है। अगर कोई भी ऐसा क्वेश्चन आता है जो आपको नहीं आ रहा है तो ये मान के चलो कि वो भारत के किसी बच्चे को नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, स्मार्टली उसको छोड़ना है, पहले पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है, एंड में उन क्वेश्चंस को लेना है और एंड में उन क्वेश्चंस में जो आपकी बेस्ट नॉलेज है उससे आपको आंसर लिख के निकल जाना है। अटेम्प्ट करना कंपलसरी है, बस ये ध्यान रखो। अगर 100 मार्क्स का पेपर आप अटेम्प्ट करके आ रहे हो तो most likely, most likely you will be very very happy with the paper. तो बस कोशिश करो कि पेपर 100 मार्क्स, बस यही अपना टारगेट है। एनवाईसी का रिजल्ट के बारे में सोचना नहीं है, बट पेपर 100 मार्क्स का लिखकर आने की पूरी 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 कोशिश करनी है। एक लास्ट चीज, वो बच्चे स्पेशली जो बच्चों का सेकेंड थर्ड फोर्थ अटेम्प्ट है कोई, वो बच्चे ध्यान रखना कभी भी अपने सिर पे बैगेज मत रखना, ठीक है ना। एक भी व्यक्ति ऐसा कमेंट नहीं करना चाहिए कि सर मेरे इतने अटेम्प्ट हो चुके हैं, मेरा मन नहीं लग रहा है, ये मत करो। आप पिछला बैगेज जब तक रखोगे आप आगे बढ़ ही नहीं पाओगे। तो पहले पूरे बैगेज को छोड़ो, जो होना था हो गया, ये अटेम्प्ट मेरे को अच्छे से देना है, एंजॉय करना है, पूरे पेपर्स लिख कर आने, बस इतना सा सोच के पेपर दो, बाकी सब छोड़ दो। कुछ चीजें आपके और मेरे हाथ में नहीं है, तो उस बारे में सोच के भी कोई सेंस नहीं है। पेपर चेकर कैसा मिलेगा, पेपर कैसा आने वाला है, ऐसा आ गया तो ये सब क्यों सोचते हो? आपने क्या करना है, अभी सिर्फ प्रिपरेशन पे ध्यान देना है और उन 3 घंटों के अंदर सिर्फ 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी है और कुछ भी नहीं। बस अगर यही आप करते रहे तो you will be able to kill it. मजे करो, मचाओ एकदम, ठीक है गुंडे। तो इन सब चीजों का ध्यान रखना और obviously all of my best wishes are with you. चलो गुंडे, इसके बाद में हमारे एकदम नए नए जो गुंडे आए हैं, सीएस प्रोफेशनल न्यू सिलेबस के प्यारे प्यारे गुंडे आप बच्चों के। एक तो आप बच्चों का जबरदस्त है, है ना, आप ऐसे टेंशन, आप ऐसे लैब रैट्स नहीं हो, ऐसा मत सोचो कि आपके ऊपर ट्रायल हो रहा है गधों, ऐसा नहीं सोचने का कभी भी। मानता हूं पहला अटेम्प्ट है, बट आप लोगों ने खूब मेहनत की है। हम लोगों ने ओल्ड सिलेबस के इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए कि हमें एक आइडिया लग चुका है कि न्यू सिलेबस के अंदर भी पेपर कैसा आएगा। CFSM, CRVI and IBC। सबसे पहली चीज आपको ध्यान रखना है अमेंडमेंट्स। सीएफएसएम में कुछ नेग्लिजिबल अमेंडमेंट्स हैं, वो आपने देख लिए हैं। सीआरवीआई, आईबीसी में कोई अमेंडमेंट नहीं है, तो आप मजे में रहो, एकदम रिलैक्स रह के आप पढ़ते हुए आगे जाओ। आप बच्चों के ऑलरेडी क्विक रिविजन्स ईमानदारी से आपने कर लिए हैं। आईबीसी के अंदर ऐसे कोई क्विक रिवीजन होते नहीं है, बट आपके लिए सीआईआरपी, लिक्विडेशन, इनका एक, अ, कुछ रिवीजन डाल चुका हूं मैं। लेकिन आईबीसी ओपन बुक के अंदर आपका माइंडसेट कैसा होना चाहिए कि जितना डिटेल में हमने क्लास में पढ़ा है, जो हमने पेपर प्रैक्टिस किए हैं, वो काम आएंगे एग्जामिनेशन के अंदर। लेकिन आप बच्चों के लिए एक केस लॉ मैराथन है, वो जरूर आईबीसी के अंदर आपको देख लेना है। तो case law marathon, I think ये वीडियो रिलीज होगा उसी के आसपास केस लॉ मैराथन होगा। आपके पूरे सिलेबस में जितने भी केस लॉज हैं, सारे case laws two, two and half hours के अंदर मैंने सब डिस्कस किए हैं और उससे ऑटोमेटिकली आपके बहुत सारे प्रोविजंस भी रिवाइज हो जाएंगे। और एग्जाम में कभी-कभी ओपन बुक में वो आपको फंसा सकते हैं केस लॉ बेस्ड क्वेश्चन पे, क्योंकि बच्चा ढूंढेगा कैसे पूरे बुक में से। तो हमारी जो केस लॉ शीट्स हैं, केस लॉ कार्ड्स हैं, वो लेके जाना है। और हमने क्लास में डिस्कस किया था, आपको याद आएगा अरे हाँ ये केस था, और फिर आप उन केस लॉ कार्ड से फटाफट से केस लॉ ढूंढ पाएंगे, अरे हाँ हाँ ये वाला केस है। तो वो बहुत फास्ट तरीके से आप पहुंच पाएंगे केस तक, और फिर मॉड्यूल के अंदर नोट्स के अंदर आप आराम से ढूंढ सकते हैं उस केस को, that will be easy. तो ये बेसिक चीज़ है, एकदम मजे में रहो, कोई लोड नहीं लेना है। When it comes to subjects like CFSM and CRVI, life is very easy. Revise करो ईमानदारी से, इनका बस क्या है, सिलेबस बहुत बड़ा है लेकिन बहुत सिंपल सा पैटर्न है, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं करना है। रिवाइज करो ईमानदारी से, क्विक रिविजन्स देखो ईमानदारी से। एग्जाम में 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना है, अच्छे से सारे पॉइंट्स लिखो और बेस्ट है, फिर क्या, सो जाओ, फिर मचाओ एंड गेट बेस्ट मार्क्स। तो when it comes to CFSM and CRVI, life is very straight, कोई ऐसा कंफ्यूजन नहीं है। रिवाइज करना है बहुत दिलो जान से हमको, क्विक रिविजन्स देखने हैं दिलो जान से हमको, एग्जाम में प्रॉपर पॉइंट वाइज देखना है, प्रेजेंटेशन, कीवर्ड्स, अंडरलाइन सब ईमानदारी से करते हुए लिखना है, 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करके निकला है एंड तूफान मार्क्स लेके भाग जाना है। It's very easy. When it comes to open book paper, कोई भी सब्जेक्ट ओपन बुक का आपका, कोई बच्ची का अगर आईबीसी नहीं है तो भी ये सुन सकता है, सेम चीज है। ओपन बुक पेपर के अंदर आपने जो एफर्ट्स लिए हैं उनका रेलेवेंस 50% ही है। एग्जाम में आप कितने प्रेजेंस ऑफ माइंड से पेपर सॉल्व कर रहे हो ये रेलेवेंट है। तो ओपन बुक पेपर के अंदर ध्यान रखना, सबसे बड़ा चैलेंज है 100 मार्क्स का, 10 नहीं, 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना। आपके सीनियर से आपने सुना भी होगा, अगर आप बच्चे 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करके आते हो, आप समझो नॉर्मली पासिंग रेशियो 10-20% होता होगा, लेकिन अगर आप 100 मार्क्स का पेपर लिख कर आए हो, 3 बच्चे में से एक बच्चा पास हो जाता है जो 100 मार्क्स का पेपर लिख कर आया। ऑड समझ में आ रहे हो, 33.33 हो जाते हैं आपके निकलने के odds, which is very good. उसमें आपका आंसर का क्वालिटी भी अच्छा होगा तो, तो आप वही बच्चे बनोगे, राइट। बट 100 मार्क्स का पेपर नहीं लिखा है तो फिर पास होने के चांस सिर्फ 10% है। तो 100 मार्क्स का पेपर लिख के निकलना, 10% भी नहीं है, मैं तो कह रहा हूँ 100 मार्क्स का पेपर लिखना बहुत जरूरी है। इसमें एक स्ट्रैटेजी फॉलो कर सकते हो आप कि जो अपना पेपर आता है उसमें फर्स्ट क्वेश्चन 40 मार्क्स का आता है, उसको आप लास्ट 1 आवर के लिए छोड़ दो। तो आप क्या कर सकते हो बच्चे, यहाँ पे जो फर्स्ट 2 आवर्स है उसमें आप 60 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट कर लो, this is question number 2 onwards, और जो लास्ट 1 आवर होगा उसमें आप 40 मार्क्स का अटेम्प्ट कर लो क्वेश्चन नंबर 1। तो इससे होता यह है कि फर्स्ट क्वेश्चन को प्रॉपर जस्टिस कर पाते हो। जनरली क्या गलती कर देते हैं बच्चे कि वो सेकंड ऑनवर्ड्स पे इतना टाइम लग गया है कि एंड में हाफ एन आवर बचा और 40 मार्क्स का वो लिखना बाकी है, तो हम जस्टिस नहीं कर पाते। तो फर्स्ट क्वेश्चन को जस्टिस करने के लिए उसको अगर 1 आवर दिया तो आप बहुत आराम से कर पाओगे। यार कुछ नहीं करना है, आप बच्चे बहुत अच्छे मार्क्स लाने वाले हो, बस आप बच्चों को क्या करना है, ईमानदारी से रिविजन करना है, अपना हंड्रेड परसेंट दे के एग्ज़ाम में आना है और हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के पेपर अटेम्प्ट करके आना है और आपको कोई ताकत नहीं रोकेगी। You to kill it, you to score outstanding marks. ठीक है बेटा जी। इसके अलावा आईबीसी में कौन कौन से बुक्स कैरी करने वगैरह, उसके भी मैं एक वापस एक शीट है जो मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूँगा। एग्जाम के एक दिन पहले एक ऑडियो मैं ग्रुप पे भेजूँगा, टेलीग्राम चैनल पे भेजूँगा। इंश्योर करना बच्चे कि वो ऑडियो जो है ना वो आप हंड्रेड परसेंट सुन रहे हैं। That will really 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 help you आप। खूब खूब पढ़ो एंड खूब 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 आगे बढ़ो। Make me proud, make your parents proud, make everyone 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 around proud. I am already super proud of you. ठीक है, you should be proud of yourself. Be happy, एकदम मजे में रहो, इंजॉय कर कर आओ, है ना, कि एग्जाम्स देना है, बस सेटिस्फाइड, अच्छे से पेपर लिख कर आना है। ऐसा चेस के मैच की तरह लगना चाहिए कि यार वो अजीब सा क्वेश्चन भी लिखेगा, कुछ होगा अजीब सा भी होगा, अब हमको उसको हैंडल करते हुए, स्ट्रेस मैनेज करते हुए मजेदार तरीके से पेपर्स लिख के निकल के आना है। ठीक है यार, खूब खूब पढ़ो, खूब खूब आगे बढ़ो। Bye bye.